नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े यूट्यूब न्यूज़ चैनल LiveCities को। लगातार समीक्षा बैठक हो रही है, मैराथन बैठक हो रही है राबड़ी देवी के आवास पर, और कल से ही लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से RJD के जितने सीनियर लीडर्स हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं और समीक्षा करने के बाद जो लोकसभा में जनादेश मिला है, किस तरीके से राजद जीरो पर आउट हो गई है, सुपड़ा साफ हो गया बिहार से। ये जनादेश कहीं ना कहीं राजद के जितने सीनियर लीडर्स हैं वो मानने से इनकार कर रहे हैं। उनका साफ साफ कहना है कि षड्यंत्र के तहत जनादेश मिला है, कोई षड्यंत्र है इस जनादेश के पीछे, और ऐसा कहना है RJD लीडर्स का। उन्होंने कहा है कि हमने तीन सदस्यों की कमेटी बनाई है और वो कमेटी एक हफ्ते के अंदर जांच करके रिपोर्ट देगी कि आखिर हार के कारण क्या थे। ईवीएम पर ठीकरा फोड़ा जा रहा है। तेज प्रताप यादव भी कहीं ना कहीं Tejashwi yadav के अब साथ दिख रहे हैं, लेकिन उससे पहले जदयू ने अब नसीहत देनी शुरू कर दी है। जदयू के प्रवक्ता डॉक्टर सुनील क्या कुछ नसीहत दे रहे हैं Tejashwi yadav को इस समीक्षा बैठक को लेकर के, जरा सुनिए।
जिस तरह Mahagathbandhan की करारी हार हुई तो निश्चित ही राजद को और नेताओं को समीक्षा बैठक करनी चाहिए, आत्मचिंतन करनी चाहिए, आत्ममंथन करनी चाहिए और एक सकारात्मक दिशा में एक राजनीति ले जाने का प्रयास करना चाहिए कि किन कारणों से उनका हार हुआ। जो एक स्पष्ट कारण है वो ये है कि Mahagathbandhan के लोग ने स्वार्थवश नकारात्मक राजनीति की, कोई एक सकारात्मक मुद्दे पर नहीं गए, गैर मर्यादित भाषाओं का प्रयोग किया। नीतीश कुमार जी ऐसे पुरुष पर, विकास पुरुष पर, माननीय प्रधानमंत्री जी पर तरह तरह के बोल बोले गए, जात पात की ठेकेदारी की गई, सामाजिक और सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश की गई। तो हमें लगता है कि इन सब कारणों को देख करके Mahagathbandhan और राजद समीक्षा बैठक करेगी, अपने कारणों में झांकेगी और इस बात का करेगी कि आगे वो विपक्ष में एक सकारात्मक भूमिका निभाएगी।
अच्छा, कल प्रत्याशियों ने समीक्षा की, उसके बाद उन्होंने कहा है कि Tejashwi yadav को इस्तीफा नहीं देना चाहिए, वही नेता बने रहेंगे। इतनी हार के बाद भी क्या लगता है Tejashwi yadav का नेता बने रहना ठीक है?
देखिए, ये राजद का आंतरिक मामला है कि उनका नेतृत्व कौन करता है और हमें लगता है कि उनका आंतरिक, उसमें हमारी टीका टिप्पणी नहीं बनती है। और लेकिन निश्चित ही जब हार होता है तो नेतृत्व को भी आत्ममंथन करके पूरे अपने बाकी के पार्टी के अन्य कार्यकर्ताओं, नेताओं को विश्वास में लेकर के एक ऐसा करें कि एक पूरे एक सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाएं और सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाने के बाद जनता के पास एक विजन रखें और जितने भी विकास के काम हो उसमें राज्य का राज्य राज्य का सहयोग करें और राज्य निर्माण में और राष्ट्र निर्माण में सहयोग करें।
क्या लगता है आने वाले समय में राजद कह रही है कि प्रचंड बहुमत मिलेगा उसे 2020 के चुनाव में, इसमें क्या कहेंगे?
देखिए, राजद जो संस्कृति अगर अपनी नहीं बदलेगी तो राजद और गर्त में जाएगी, उसके अंदर फूट होंगे, हर जनता अलग होगी और जनता से नकारे जाएंगे जैसे इस बार नकारे गए हैं। अगर वो एक सकारात्मक भूमिका निभाने का सोचती है, जात पात से ऊपर उठ के विकास की राजनीति करती है, तो हो सकता है जनता को अगर कुछ पसंद आए तो जनता उनको कुछ वोट दे, मगर निश्चित ही उनको देखना होगा कि माननीय नीतीश कुमार जी एक विकास पुरुष के रूप में कैसे सकारात्मक राजनीति में करते हैं, उनको आदर्श मानना होगा और आदर्श मान करके कुछ करेंगे तो देखेंगे। लेकिन जिस तरह की अभी की राजद संस्कृति है, जिसमें कि राजद के कार्यकाल को जंगल राज कहा जाता था और जिस तरह के उनके हैं उसमें हमें लगता है कि उसमें सुधार की इतनी आसानी से सुधरने वाले नहीं है वो।
आपने सुन लिया है, आज विधायक दल की भी बैठक है, Mahagathbandhan के जितने नेता हैं वो भी यहाँ पर पहुंचेंगे राबड़ी आवास पर। थोड़ी देर में बैठक शुरू हो जाएगा। उससे पहले ही जदयू और भाजपा के कई नेताओं ने इस पर पलटवार करना शुरू कर दिया है। साफ साफ ये कहना है उनका कि Tejashwi yadav पहले जात पात से ऊपर उठे, उनकी पार्टी पहले जात पात से ऊपर उठे, उसके बाद ही फिर जनता का जनादेश उन्हें मिलेगा और जो जनादेश मिला है फिलहाल उसे वो स्वीकार करें और एक अच्छे विपक्ष की भूमिका वो अदा करें। आने वाले समय में वो अच्छे विपक्ष बने रहें, इसके लिए भी वो प्रयास करें। क्या Tejashwi yadav और उनकी पार्टी इस पर कुछ जवाब तलब करेगी? आने वाले समय में जो नेता यहाँ पर पहुँचेंगे वो क्या कुछ कहेंगे, उससे भी आपको रूबरू कराएंगे। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें ताकि हर छोटी बड़ी खबरों के साथ हम आपको रूबरू करा सकें। धन्यवाद।